Guys welcome to my YouTube channel medrenal. इससे पहले की वीडियो में मैंने RO plant और आरओ वाटर के बारे में बताया था कि वाटर की जो यूनिवर्सल क्वालिटी होती है वो कितनी होनी चाहिए और अगर वो क्वालिटी नहीं हुई तो कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स पेशेंट को, इवन नॉर्मल इंसान को भी वो प्रॉब्लम्स हो सकती है अगर वही कंटामिनेशन जो है वो ज़्यादा क्वालिटी में वाटर में प्रेजेंट रहे तो। आज हम उसी का सेकेंड टॉपिक देखेंगे, सेकेंड पार्ट देखेंगे कि आरओ जो वाटर रहता है उसमें जो कंटामिनेशन रहता है उसको हम कैसे क्लीन करेंगे और कौन-कौन सा फ़िल्टर यूज़ करेंगे। ठीक है, components of RO plant system को मैंने पहले बताया है। ये कुछ इस तरीके से होता है जिसमें ब्लेंडिंग वॉल्व, बूस्टर पंप और फिल्टर्स ये सारे चीज़ होते हैं। आज हम देख रहे हैं pre treatment components. Pre treatment components और प्री ट्रीटमेंट में क्या चीज़ काम करता है ये उसको पहले देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो ये क्लोरीन और जो क्लोरामाइन रहते हैं ये हमारे बॉडी के लिए या पेशेंट के बॉडी के लिए बहुत ही हार्मफुल रहते हैं, तो ये इसको रिमूव करता है। वाटर सॉफ्ट होना चाहिए तो उसके हार्डनेस को रिमूव करता है और जो भी लार्ज मॉलिक्यूल्स जो पार्टिकल्स रहते हैं उसको ये रिमूव करता है। सबसे पहला इसका कंपोनेंट होता है ब्लेंडिंग वॉल्व। ब्लेंडिंग वॉल्व का मेन काम होता है टेम्परेचर को मेंटेन करना। ठीक है, अब क्या का टेम्परेचर ये मेंटेन करेगा, जो फीड वाटर हम जो वाटर सोर्सेज से ले रहे हैं उसका नॉर्मल जो फीड वाटर है वो 77 डिग्री फ़ारेनहाइट या 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए। ठीक है, ब्लेंडिंग वॉल्व में ये जो आप दो पाइप देख रहे हैं ये ड्रामेटिक है और ये रियल में कुछ इस तरीके से दिखता है। तो जो ब्लू लाइन है वो इनलेट होती है कोल्ड वाटर की और जो रेड लाइन है वो हॉट इनलेट होती है, मतलब हॉट वाटर की इनलेट होती है। इनलेट मतलब दोनों तरीके से क्या हो रहा है, दोनों साइड से वाटर आ रहा है, एक तरफ से कोल्ड एक तरफ से हॉट वाटर। अब आप बीच में देख रहे हैं ये है मोटोराइज्ड वॉल्व। ये मोटोराइज्ड वॉल्व क्या करती है, दोनों को मिक्स करके जितना फीड वाटर के लिए चाहिए रहता है जिस टेम्परेचर पे, उस टेम्परेचर पे ये वाटर को ला के क्या करता है, नीचे की तरफ पुश अप कर देता है। ठीक है, नीचे की तरफ चला जाता है और यहाँ पे जो प्रेशर और टेम्परेचर दिख रहे हैं हमें पता चलेगा कि क्या है। उसके बाद सेकंड हम देखते हैं बैक फ्लो प्रिवेंटर। अब ये बैक फ्लो प्रिवेंटर, प्रिवेंटर मतलब कि तो रोकना है ना, जो इसमें क्या होता है बैक वॉश और रीजनरेशन साइकिल्स चलती हैं। बैक फ्लो प्रिवेंटर मतलब क्या है, जो फीड वाटर पानी आ रहा है इसको वापस उस सोर्स में ये जाने नहीं देता है, इसको बोलते हैं बैक फ्लो प्रिवेंटर। ठीक है, बैक फ्लो प्रिवेंटर में हमें मॉनिटर करना है थर्मामीटर से इसका टेम्परेचर कि कितना टेम्परेचर है इस टाइम पे, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं बूस्टर पंप। बूस्टर मतलब कि ये बूस्ट कर रहा है, तो जो फीड वाटर इनलेट से आ रही है उसी को ये क्या करता है, बूस्ट करता है ताकि ये फिल्टर में पहुंच सके। पंप में क्या होता है, बूस्टर पंप का मेन काम क्या होता है, जो इनलेट वाटर आता रहता है उसको ये बूस्ट करता है, ठीक है। और एलिमिनेट वाइड प्रेशर फ्लक्चुएशन, जिस प्रेशर से वो आता है उससे क्या हो जाता है, फ्लक्चुएट हो जाता है, तो उस फ्लक्चुएट को भी ये एलिमिनेट करता है, मतलब मेंटेन करके रखता है, ठीक। और हमें इसमें ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि हमें प्रेशर गस को देखते रहना चाहिए। बाद आता है केमिकल फीड टैंक। केमिकल मतलब कि एल्केलाइन होगा या तो एसिड होगा, फीड मतलब कि देना, ठीक है। तो केमिकल फीड टैंक नॉर्मल जो पीएच रहता है फीड वाटर का वो फाइव टू एट पॉइंट फाइव तक होना चाहिए, लेकिन क-, जो कंटामिनेशन रहते हैं और जो जितने सारे भी केमिकल्स रहते हैं जैसे क्लोरीन, क्लोरामाइन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सारी चीज़ों के कारण क्या होता है, जो वाटर रहता है वो एल्केलाइन नेचर का हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, इसमें कुछ एसिड ऐड करते हैं जिससे कि इसका पीएच मेंटेन हो सके, ठीक है। सो व्हाट वी लर्न, अभी तक हमने क्या देखा, ब्लेंडिंग वॉल्व देखा। ब्लेंडिंग वॉल्व क्या किया, टेम्परेचर मेंटेन किया। देन उसके बाद हमने क्या देखा, ब्लैक फ्लो प्रिवेंटर, जो वाटर को वापस सोर्सेज वाटर में जाने नहीं देता है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा बूस्टर पंप। बूस्टर पंप क्या कर रहा था, प्रेशर से वाटर को मीडिया में डालने का काम कर रहा था, मीडिया फिल्टर में डालने का काम कर रहा था। उसके बाद हमने देखा chemical feed tank. Chemical feed tank क्या कर रहा था, पीएच को मेंटेन कर रहा था। तो ये जितने रिक्वायरमेंट होते हैं वाटर के वो हमने देख लिए। हम देखेंगे फिल्टर्स कि फिल्टर्स क्या-क्या होते हैं और ये कैसे वाटर को फिल्ट्रेट किए, ठीक है। तो पहला हम देखते हैं multimedia फिल्टर, या इसी को सेडिमेंटेशन फिल्टर बोला जाता है। सेडिमेंटेशन मतलब क्या होता है, नीचे की तरफ बैठ जाना, ठीक है। ये इसका आउटलेट है और रियल में कुछ इस तरीके से ये दिखता है, ठीक। multimedia में हम देखेंगे multimedia फिल्टर का काम क्या होता है, इसका काम होता है जो टेन माइक्रोन से ऊपर या लार्ज मॉलिक्यूल्स रहते हैं, टेन माइक्रोन से ऊपर जो लार्ज मॉलिक्यूल रहते हैं उसको इस, ये रिमूव करता है, ठीक है। दूसरा, नॉर्मल प्रेशर multimedia का थ्री टू टेन पीसीआई होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा जा रहा है तो उससे क्या होता है, वो, अ, बैक वॉश में ले लेता है, ठीक है। बैक वॉश में कब जाता है, अ, वाटर, जब इसका प्रेशर टेन पीसीआई से ऊपर होता है। वॉश मतलब क्या होता है, जो वाटर रहता है वो लोअर से अपर की तरफ जाता है। नॉर्मली जो वाटर है वो ऊपर से नीचे की तरफ आता है, लेकिन बैक वॉश में जस्ट इसका अपोजिट होता है। अब multimedia काम कैसे करता है उसको देख लेते हैं। multimedia, मल्टी मतलब कि बहुत सारा, ठीक है। मीडिया इट मीन्स क्या होता है, फिल्टर, है ना। तो सबसे पहला इसमें लेयर होता है एंथ्रेसाइट।
जो एंथ्रेसाइट रहता है ये लार्ज मॉलिक्यूल्स जो रहते हैं उनको क्या करता है, फॉक्यूलेट कर देता है, उसको वहीं पे रोक देते हैं। उसके बाद होता है सैंड। सैंड क्या करता है, जितने भी वाटर में स्लीट रहेंगे, मोट्स रहेंगे, जो वाटर को टर्बिट करते हैं ना, उन सारी चीज़ों को ये सैंड क्या करता है, एब्जॉर्व कर लेता है। इसमें कोहेंसिव बॉन्ड बना के ये क्या करता है, उसको आगे जाने नहीं देता है। ठीक है, ओनली वाटर को ये आगे पुशअप कर देता है। उसके बाद होता है गार्नेट और फाइनल कोर्स ग्रेवल्स। ये बहुत छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं लेकिन ये हैवी होते हैं। तो ये क्या करते हैं, वाटर में जो छोटे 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 जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं, जो पत्थर रहते हैं, उनको ये क्या करते हैं, वहाँ पे एब्जॉर्व कर लेते हैं। उसके बाद ये जो डिस्ट्रीब्यूटर रहता है, इस डिस्ट्रीब्यूटर से क्या होता है, जो फ़िल्टर वाला वाटर है वो क्या होता है, नेक्स्ट फ़िल्टर में चला जाता है। तो multimedia का मेन काम क्या हुआ, जो लार्ज मॉलिक्यूल्स रहते हैं उनको ये क्या करता है, अपने फ़िल्टर में रोक लेता है और वाटर को आगे भेज देता है। ओके, नेक्स्ट हमारा फ़िल्टर होता है water softener. Water softener का यूज़ क्यों किया जाता है, क्योंकि वाटर क्या रहता है, पहले हार्ड रहता है। हार्ड क्यों रहता है, क्योंकि उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है। Water softener जो होता है ये एक प्रकार का आयन एक्सचेंज प्रोसेस होता है। हम क्या करते हैं, इसमें जो कैल्शियम मैग्नीशियम रहता है उनको रिमूव करते हैं और उसके बदले हम देते हैं सोडियम। ठीक है, water softener के लिए हमें एक ब्राइन टैंक की ज़रूरत होती है जिसमें हम सोडियम मिला हुआ होता है और इसी से आयन एक्सचेंज होता है। ये रियल में ब्राइन टैंक, ये जो वाइट कलर का है ये ब्राइन टैंक है और ये ऊपर जो है वो water softener है। ठीक है, तो इससे क्या होता है, हम सोडियम देते हैं और कैल्शियम और मैग्नीशियम को बाहर रिमूव करते हैं। ठीक, वाटर का जो हार्डनेस रहता है वो सोल्ड two G P G grain per million होना चाहिए। ठीक है, अब ये एक्सचेंज कैसे करेगा, हम जब सोडियम देते हैं तो ये क्या करता है, एक बॉन्ड बनाता है। इस बॉन्ड से क्या होता है, रेजि, इसको रेजिन बैंड बोला जाता है। ठीक है, तो इससे क्या होता है, कैल्शियम और मैग्नीशियम रिमूव हो जाता है और सोडियम इसमें एडअप हो जाता है। ठीक है, पता कैसे चलेगा कि वाटर हार्डनेस है करके, तो हम इसके लिए हार्डनेस टेस्ट किट का यूज़ करते हैं। और हमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो ब्राइन टैंक है उसमें सॉल्ट का लेवल कितना है, सॉल्ट है नहीं है, ये सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ती है। और इसका लेवल क्या-क्या होता है, तो ये तो ब्राइन और सॉल्ट है, ये तो हमें समझ में आ गया है ना। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो रेजिन्स रहते हैं, मेन तो रेजिन से ही एक्सचेंज हो रहा है ना आयंस, तो water softener का मेन कंटेंट क्या होता है, रेजिन्स होते हैं। ठीक है, इन रेजिन्स के थ्रू ही आयन एक्सचेंज होता है।
ये हो गया water softener का काम। अब तीसरा होता है कार्बन फिल्टर। कार्बन फिल्टर एक एड्जॉर्प्शन प्रोसेस होता है। ये रियल में कुछ इस तरीके से होता है और इसमें दो फिल्टर होते हैं, एक प्राइमरी फिल्टर और एक सेकेंडरी फिल्टर। प्राइमरी फिल्टर को हम वर्कर बोलते हैं और सेकेंडरी को पॉलिशर बोलते हैं। ठीक है, बैक वॉशेबल कार्बन फिल्टर होता है ये। ठीक, मेन कार्बन फिल्टर में बैक वॉशेबल होता है। In adsorption process firstly chloramine broken down and absorb. ठीक है, अब एड्जॉर्बेंट क्या होता है, जैसे एड्जॉर्बेंट मतलब कि चारकोल, कार्बन्स रहते हैं, तो ये जो चारकोल्स रहते हैं ये क्या करते हैं, जितने भी क्लोरामाइंस हैं या जो भी केमिकल्स हैं उनको एड्जॉर्ब कर लेते हैं, जिससे कि पानी क्लीन हो जाता है। ये जो एड्जॉर्प्शन है ये फ्री क्लोरीन होना चाहिए, क्लोरामाइन होना चाहिए और ऑर्गेनिक होना चाहिए, फ्री होना चाहिए। अलाउेबल कितना होता है, zero point five M G chlorine per litre हो सकता है और chloramine zero point one M G per litre हो सकता है। जो ग्रैन्युलर, ग्रैन्युलर एक्टिवेटेड कार्बन होता है ये इसका फिल्टर होता है। ठीक है, इस फिल्टर जो आप फिल्टर देख रहे हैं इस फिल्टर में ग्रैनुलर एक्टिवेटेड कार्बन प्रेजेंट होता है और इसमें आयोडीन नंबर जो रहते हैं वो मोर देन 900 होना चाहिए और जो फिल्टर का साइज़ होता है वो लेस देन ट्वेल्व इंटू फोर्टी होना चाहिए। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ध्यान देने का ये है ई बी सी टी कितना होना चाहिए, मतलब एम्प्टी बेड कॉन्टैक्ट टाइम क्या होता है। ठीक है, इसका फॉर्मूला है वी अपॉन क्यू, वॉल्यूम है और ये उसका टाइम है। तो मिनिमम जो ई बी सी टी रहता है वो more than ten minutes. I hope आपको ये कार्बन फिल्टर समझ में आया होगा कि ये क्या-क्या होता है। हमने देखा multimedia filter, multimedia filter large molecules को एब्जॉर्ब कर लिया, उसके बाद जो छोटे मोटे मॉलिक्यूल्स बच गए वो water softener में निकल गया, कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे थे वो। अब थर्ड है carbon filter. Carbon filter main चीज़ क्या करता है, ये क्लोरामाइन को ब्रोकन डाउन करके उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। क्लोरामाइन बहुत ही हार्मफुल होता है, इससे एनीमिया और ब्रेथलेसनेस और बहुत सारी प्रॉब्लम्स, हीमोलिसिस की प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए ये इम्पॉर्टेंट है। कार्बन फिल्टर ये इसको क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। उसके बाद जितना भी वाटर रहता है ये प्राइमरी में जाता है पहले, उसके बाद सेकेंडरी में जाता है। ठीक है, प्राइमरी में पूरा रिमूव होके उसके बाद एक बार और फिल्टर होके सेकेंडरी से ये क्या होता है, चला जाता है। लेकिन सेकेंडरी में जाने के बाद ये बैक वॉशेबल होता है। यहाँ पे जो आप फिल्टर देख रहे हैं ये इसका क्या है, ये सारे प्रेशर हैं और ये ऊपर से यहाँ पर से कनेक्ट होके ये बैक वॉशेबल में जाता है। ठीक है, बैक वॉश होके फिर इसमें आएगा, फिर बैक वॉश होगा। इसके बाद कार्बन फिल्टर के बाद जो पानी है, अब क्या हो गई, पानी सॉफ्ट हो गई, इसमें कोई भी क्लोरीन क्लोरामाइन नहीं है, कैल्शियम मैग्नीशियम नहीं है, ठीक है। कुछ कुछ जो केमिकल्स है जैसे एल्यूमिनियम हो गया और बहुत सारे केमिकल्स हैं, वो क्या हो गए, उनको भी हमें रिमूव करना है। अब ये किस में जाएगा, रिवर्स ऑस्मोसिस प्रोसेस में, मतलब जो हमारा मेन कंपोनेंट है RO membrane, RO membrane में ये जाएगा। तो हमारा नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा वो उसी पे रहेगा कि RO मेम्ब्रेन, RO मेम्ब्रेन से पानी फिर किस में जाता है, यूवी फिल्टर में। तो हम नेक्स्ट में देखेंगे कि जो फाइनल सॉल्यूशन रहता है उसका, नेक्स्ट में हम देखेंगे कि जो फाइनल प्रोडक्ट रहता है डायलासेट का, RO का, वो कितना होना चाहिए और रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है, उसका प्रोसेस क्या होता है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। I hope आज आपको ये सारी सारी चीज़ें समझ में आई होगी कि कौन-कौन सा फ़िल्टर कैसे काम करता है और कैसे हम वाटर को फिल्ट्रेट करते हैं। Thank you to all. I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चल सके कि जो हम RO का वाटर लेते हैं वो एक्चुअल में कैसे काम करता है। Do like, share, subscribe.